नमस्कार दोस्तों, फेसबुक मार्केटिंग के इस कोर्स में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, पिछले चैप्टर में हमने देखा था कि कैसे हम अपने फेसबुक पेज को तैयार कर सकते हैं अपने बिजनेस को मार्केट करने के लिए। अब हम इसमें अगले पड़ाव की तरफ बढ़ेंगे। किसी भी मार्केटिंग को स्टार्ट करने से पहले हमें अपने कंपटीशन यानी कि कॉम्पिटिटर का एनालिसिस करना ज़रूरी है। हमें ये जानना ज़रूरी है कि हम जिस मार्केट में हैं वहाँ कितना कंपटीशन है, कौन-कौन हमारे कॉम्पिटिटर हैं, वो क्या कर रहे हैं सफल होने के लिए और वो क्या गलतियाँ कर रहे हैं। दोस्तों, बिल्कुल शुरुआत से शुरू करने से बेहतर है कि हम किसी सक्सेसफुल मॉडल को रेप्लिकेट करें, यानी कि देखें कि जो ऑलरेडी आपके फील्ड में सक्सेसफुल है वो क्या कर रहे हैं और कोशिश करें कि हम उनके जैसा कुछ कर सकें ताकि हम भी सक्सेसफुल हो सकें। और कंपटीशन एनालिसिस से ये भी फ़ायदा होता है हमें कि हम ये देख सकते हैं कि कौन सी चीज़ काम कर रही है या कौन सी चीज़ काम कर रही है या नहीं, और हम दूसरों की गलतियों से सीख सकते हैं। इससे आपकी सफलता मिलने में आपको आसानी होती है। कंपटीशन एनालिसिस करने के लिए आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपका कॉम्पिटिटर कौन है। अगर आप कोई शॉप खोलते हैं तो आपको ये पता होता है कि इस तरह की शॉप जो आपने खोली हुई है वैसी शॉप आपके लोकेलिटी में कितनी है, और इस तरह से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके कितने कॉम्पिटिटर्स हैं। लेकिन जब बात आती है ऑनलाइन मार्केटिंग की तो ये थोड़ा मुश्किल होता है। हो सकता है कि आप एक दो कॉम्पिटिटर को जानते हो, लेकिन हो सकता है कई सारे कॉम्पिटिटर हैं जिनके बारे में आप नहीं जानते हैं, जो कि ऑलरेडी काफ़ी मार्केट स्पेस लेते हैं। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं सबसे पहले हम कॉम्पिटिटर ढूंढने से। इसके लिए हम कुछ टूल्स का इस्तेमाल करेंगे और ये टूल्स नेट पे आसानी से मिल जाएंगे आपको, और इनका इस्तेमाल करना भी आसान है और ये फ्री टूल्स हैं। इनमें से मैं दो टूल्स का यूज़ करके आपको बताऊंगा जो कि काफ़ी पॉपुलर है और आप भी इसी से शुरुआत कर सकते हैं। इनमें से एक टूल का नाम है स्पाईफू और इसका लिंक है www.spyfu.com और दूसरा टूल है keywordspy.com। ये दोनों टूल एक तरह से ही काम करते हैं और इनसे कॉम्पिटिटर ढूंढना आसान होता है। तो हम इस टूल का इस्तेमाल करके अपने जितने भी कॉम्पिटिटर हैं उनको ढूंढने की कोशिश करेंगे।
तो सबसे पहले आते हैं spyfu.com पे। जैसा कि आप इस पेज पे देख रहे हैं, हमारे पास एक सर्च बॉक्स है और इस सर्च बॉक्स में हम अपने किसी एक कॉम्पिटिटर का नाम एंटर करेंगे। अभी फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं कि हम टैक्सी बिजनेस में हैं और हमारा काम है टैक्सी प्रोवाइड करना कस्टमर्स को। तो इस बिज़नेस में कई सारे नाम आपको पता होंगे। फॉर एग्जांपल मैं अभी एक पॉपुलर कंपनी है टैक्सी बिजनेस की, ओला कैब्स, मैं उसका नाम यहाँ डालता हूँ और देखता हूँ कि और कितने कॉम्पिटिटर्स मुझे मिलते हैं। तो मैं सर्च बॉक्स में टाइप करूँगा अपने किसी एक कॉम्पिटिटर की वेबसाइट का नाम, जो कि है ओला कैब्स डॉट कॉम, और मैं फिर एंटर प्रेस करूँगा। स्पाईफू और कीवर्ड स्पाई ये दोनों एक कंप्लीट टूल है for SEO and social media marketing. तो जब आप किसी वेबसाइट का लिंक टाइप करेंगे और सर्च करेंगे उसे इन दो टूल्स पे, तो आपको उस वेबसाइट के रिगार्डिंग काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी जो कि आपको एसईओ यानी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन और सोशल मीडिया मार्केटिंग यानी कि फेसबुक मार्केटिंग, ट्विटर मार्केटिंग, इसमें हेल्प करेगा। फ़िलहाल हम फेसबुक मार्केटिंग पे कंसंट्रेट करते हैं और इस पेज से हम वो डेटा निकालते हैं जो हमें फेसबुक मार्केटिंग के लिए चाहिए। इसमें आपको काफ़ी सारा डेटा मिल जाएगा, लेकिन फ़िलहाल हम डेटा जो ढूंढ रहे हैं वो है हमारे कॉम्पिटिटर्स के नाम। तो अगर आप इसको स्क्रॉल करेंगे और लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे तो यहाँ पर हमारा सेक्शन है कंपटीशन का, और आप यहाँ देखेंगे उन वेबसाइट्स के नाम जो कि हमारे पॉसिबल कॉम्पिटिटर्स हैं। यानी कि हमने सिर्फ एक कॉम्पिटिटर का नाम यहाँ डाला और हमें यहाँ मल्टीपल कॉम्पिटिटर्स के यहाँ पे नाम यहाँ पे मिल गए हैं। तो आप इन कॉम्पिटिटर्स के नाम जॉट डाउन करें, लिख लें, ताकि इसका इस्तेमाल हम आगे कर सकें। ठीक इसी प्रकार से आप कीवर्ड स्पाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इस पेज पे हमारे पास एक सर्च बॉक्स है। सर्च बॉक्स के सामने कंट्री सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, तो आप यहाँ से कंट्री सेलेक्ट कर लें। फिलहाल मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करूँगा और इसके बाद आप इस सर्च बॉक्स में अपने किसी एक कॉम्पिटिटर के वेबसाइट का लिंक यहाँ डालें और फिर इसके नीचे डोमेन्स का ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर लें। और कॉम्पिटिटर का नाम मैं उठाऊंगा spyfu.com से। अभी जो हमने सर्च किया था ola.com, उससे जो हमें कॉम्पिटिटर मिले थे उसमें से मैं एक कॉम्पिटिटर जो कि इस लिस्ट में है उसको उठाऊंगा, जैसे कि avis.co.in, और मैं यहाँ पे डालूंगा avis.co.in और सर्च पे क्लिक कर दूंगा। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप, आप यहाँ डोमेन डाल रहे हैं तो इस बॉक्स के नीचे जो डोमेन ऑप्शन है वो सेलेक्ट होना चाहिए।
इसके बाद अगर आप इसको स्क्रॉल करें, इसमें कई सारी इन्फॉर्मेशन है। हमें फिर अपने सिर्फ एक डेटा पे कंसंट्रेट करना है। हम यहाँ कॉम्पिटिटर ढूंढ रहे हैं तो हम इसके कॉम्पिटिटर सेक्शन में जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉम्पिटिटर के यहाँ पर नाम आ गए हैं। तो इस तरह से हमारे पास एक लिस्ट बन जाती है कॉम्पिटिटर्स की, जिससे हम उनके बारे में और जान सकते हैं और देख सकते हैं कि वो कैसे काम कर रहे हैं और क्या काम कर रहे हैं। अब हमारे पास यहाँ पे व्यू मोर का ऑप्शन है, लेकिन ये पेड फीचर है। अगर आपको पूरा डेटा चाहिए तो आपको पे करना होगा। तो ये टूल फ्री में आपको थोड़ा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है और अगर आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप इसमें सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, इसकी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। कीवर्ड स्पाई और स्पाईफू दोनों आपको फ्री में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है और अगर आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, जैसे मैं अगर व्यू ऑल कंप्यूटर पे क्लिक करूँगा स्पाईफू में, तो ये भी मुझे बताएगा, थोड़ी इन्फॉर्मेशन देगा। उसके बाद की इन्फॉर्मेशन के लिए मुझे यहाँ पे लॉगिन करना होगा, यानी कि इसकी पेड सर्विस लेनी होगी। लेकिन मैं आशा करता हूँ कि फ्री इन्फॉर्मेशन ही आपके लिए काफ़ी होगा, आपके पास सफिशिएंट डेटा हो जाएगा जिस पर आप काम कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आपको अगर ज़रूरत महसूस होती है तो आप इसकी पेड सर्विस को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लेकिन जहाँ तक आ, स्टार्टिंग का सवाल है तो मैं यही बोलूँगा कि आप इसकी फ्री जो डेटा अवेलेबल है आप उसी के ज़रिए काफ़ी हद तक अपना कंपटीशन एनालिसिस कर सकते हैं। एक बार आपने अपने कॉम्पिटिटर्स की लिस्ट बना ली तो उसके बाद आता है नेक्स्ट स्टेप, और नेक्स्ट स्टेप है हमें अपने कॉम्पिटिटर के वेबसाइट से डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन निकालनी है। डेमोग्राफिक्स हम ये ढूंढते हैं कि किस तरह के लोग हमारी सर्विस में इंटरेस्टेड हो सकते हैं। इसके लिए हम एक और टूल का इस्तेमाल करेंगे और इसके लिए हम जिस टूल का इस्तेमाल करेंगे उसका नाम है alexa.com। इस टूल को भी इस्तेमाल करना काफ़ी आसान है। ये टूल फ्री भी है, एक हद तक आप इसका फ्री इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपको इन्फॉर्मेशन ज़्यादा चाहिए तो आप इसके पेड वर्जन को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। फ़िलहाल हम देखते हैं कि हम फ्री में इससे क्या-क्या इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं डेमोग्राफिक्स के बारे में। इसके लिए आप किसी भी एक कंप्यूटर का वेबसाइट यहाँ पर इस सर्च बॉक्स में एंटर करें जो राइट हैंड साइड टॉप पे है। जैसे कि हम अपने कंप्यूटर के वेबसाइट का नाम टाइप करते हैं, फॉर एग्जांपल olacabs.com, और क्लिक करते हैं फाइंड पे। आप देखेंगे हमारे पास कई सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएंगी और alexa.com भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है जो कि SEO यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन और सोशल मीडिया मार्केटिंग में हेल्प करती है। तो आप देखेंगे इसमें कई सारी इन्फॉर्मेशन होगी जो कि आप SEO और सोशल मीडिया मार्केटिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल हम कंसंट्रेट करेंगे डेमोग्राफिक्स की इंफॉर्मेशन पर। इसके लिए हमें स्क्रॉल डाउन करना होगा और पेज के बिल्कुल बॉटम में आना होगा।
आप जैसे ही बॉटम में आते हैं, आपको ऑडियंस डेमोग्राफिक्स का ये सेक्शन मिलता है। आप इस इंफॉर्मेशन को देख के अपना ऑडियंस डिफाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मेरी अगर टैक्सी सर्विसेज है तो मैं ये, ये यहाँ से फैसला कर सकता हूँ कि किस तरह के लोगों को मैं फेसबुक पे मार्केट कर सकता हूँ। क्योंकि फेसबुक डेमोग्राफिक्स पे काम करता है तो ये इन्फॉर्मेशन मेरे लिए वाइटल है और यहाँ से मैं ये डिसीजन ले सकता हूँ कि किन लोगों को मुझे फेसबुक पे मार्केट करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर मैं जेंडर मार्केट करना चाहूँ तो मैं यहाँ देख सकता हूँ कि मेल्स जो है वो टैक्सी सर्विसेज ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं फीमेल से, तो मैं अपनी मार्केटिंग जो है वो मेल्स पे ज़्यादा कंसंट्रेट कर सकता हूँ। ठीक इसी तरह से मैं ये देख सकता हूँ कि किस तरह के लोग एजुकेशन में मेरी सर्विसेज इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे लोग जो कि कॉलेज नहीं जाते हैं या फिर जो कॉलेज गए हुए हैं या फिर जो ग्रेजुएट है या फिर जो काम करते हैं वो इस्तेमाल करेंगे। तो मैं इस तरह से एजुकेशन को भी स्कैन करके उस पर मार्केटिंग कर सकता हूँ। ठीक इसी प्रकार से मैं ये भी देख सकता हूँ कि किस तरह के लोग जो है या फिर किस जगह पे लोग मेरी वेबसाइट ज़्यादा सर्व करते हैं, काम की जगह पे या फिर घर पे। तो ये सारे डेमोग्राफिक्स इन्फॉर्मेशन को मैं इकट्ठा करके अपने फेसबुक मार्केटिंग में इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो ऐसे आप भी अपने बिजनेस के कॉम्पिटिटर को एनालाइज कीजिए और अपने कॉम्पिटिटर की लिस्ट बनाइए, फिर उस लिस्ट से आप डेमोग्राफिक्स की इन्फॉर्मेशन निकालिए और फिर की इन्फॉर्मेशन डेमोग्राफिक्स की वो नोट डाउन कीजिए कि आपका कौन सा स्ट्रॉन्ग एरिया है और किस तरह के लोगों को आप मार्केट कर सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि हम जब आगे फेसबुक मार्केटिंग करेंगे तो इस इन्फॉर्मेशन का बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होगा। तो आप जितना ज़्यादा एनालिसिस करेंगे, जितना ज़्यादा इस पे काम करेंगे, उतनी ज़्यादा आपको आगे मार्केटिंग करने में आसानी होगी। मैं आपसे एक और बात बोलना चाहूँगा कि कंपटीशन एनालिसिस का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आप अपने कॉम्पिटिटर को अच्छे से पढ़ें। अगर आप अपने बिजनेस को फेसबुक में मार्केटिंग कर रहे हैं तो अपने कॉम्पिटिटर का फेसबुक पेज ज़रूर विज़िट करें, उसे लाइक करें ताकि आपको उससे अपडेट मिलता रहे और उनके पेज को जाकर ज़रूर विज़िट करें और देखें कि वो क्या कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मैं ओला कैब्स को अपना कॉम्पिटिटर मानता हूँ तो मैं उसकी पेज पे जाऊँगा और देखूँगा कि वो किस तरह के कंटेंट शेयर करता है और किस तरह के कंटेंट उसके पेज पे पसंद किए जाते हैं, ताकि मुझे एक अंदाज़ा मिल जाए कि किस तरह का कंटेंट मुझे शेयर करना है या फिर किस तरह का नया आइडिया मेरे कॉम्पिटिटर के पास है जिससे कि मुझे फ़ायदा हो सकता है या फिर उस तरह का कुछ अलग सा आइडिया मैं अपने बिजनेस में ला सकता हूँ। तो इस तरह से आप कॉम्पिटिटर के फेसबुक पेज और वेबसाइट पर जा कर के नए आइडियाज़ ढूंढ सकते हैं और ये भी ढूंढ सकते हैं कि वो क्या कर रहे हैं सफल होने के लिए।
तो मैं यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट बात आपको दोबारा बोलना चाहूँगा कि कंपटीशन एनालिसिस करके आप कॉम्पिटिटर की लिस्ट बनाएं, इसके बाद डेमोग्राफिक्स इंफॉर्मेशन इकट्ठा करें और अपने कॉम्पिटिटर का वेबसाइट और पेज ज़रूर विजिट करें और हो सके तो उसे लाइक भी करें ताकि आप उस पेज से अपडेटेड रहें और आपको नए आइडियाज़ मिल सकें। ऑडियंस इनसाइट का टूल फेसबुक ने भी दिया है, लेकिन वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, तो इस चीज़ को मैं फेसबुक के एडवांस मार्केटिंग कोर्स में कवर करूंगा। तो आशा करता हूं दोस्तों ये चैप्टर आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर आप इस चैप्टर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप SMARTTECHNOBiZ.COM forward slash T U T पे जा सकते हैं। ये कोर्स बिल्कुल फ्री है, तो आप इसे फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इस कोर्स को यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो आप W W W dot YouTube dot com forward slash C forward slash smart Technobiz पे जा कर के आप देख सकते हैं। अगर आप डिजिटल मार्केटिंग और IT के कोर्सेज में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरे और भी कोर्सेज देख सकते हैं जो कि W W W dot smart Technobiz dot com forward slash T U T पे अवेलेबल है। तो दोस्तों धन्यवाद अपना समय देने के लिए। मिलते हैं अगले चैप्टर में।